Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So, आज के इस lecture में हम अविदेश प्रताप सिंग युनिवर्सिटी के PhD इंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए हम Research Methodology पर कुछ important MCQs आज के सेशन में डिसकस करने वाले हैं. तो काफी important session होने वाला है, मैं आपको बता दू कि आपके जो Research Methodology के MCQs है, आज के सेशन में मैंने वो MCQs आपके साथ डिसकस करा है, जो जनरली आपके PhD entrance examination में पूछे ही जाते हैं. मैं आपको बता दू कि आपको पता होना चाहिए, अविदेश प्रताप Singh University का जो पहले PhD entrance examination आपका कंड़क्ट हुआ था, यह आपकी जो डेट थी तब 22nd of July 2022 आपकी PhD entrance examination की डेट थी, लेकिन अब उस डेट को change कर दिया गया है, अब आपका जो examination होने वाला है, यह आपका 26th of August को conduct करवाया जाएगा, 26th of August 2022 का आपका examination करवाया जाएगा, तो आपके पास more than a month remaining है, इस more than a month याई एक महिन से भी जाद आपके पास time बचा हुआ है, आपको जल से जल preparations को start करना है, इस मैं आपको बता दू किस तरीके से सारे चीज़ों को follow करना है, और आगे मैं आपको बता दू, आगे वीडियो में भी मैं आपको बताने वाली हो कि आपका schedule जो तरीके से change हुआ है, उस notification का भी मैंने screenshot आपको आगे बता रखा है, ठीक है, तब मैं next आपको बता दू आपको पास्ट पास्ट है, उसमें आपको टोटल 100 mcqs पूछा जाता है, ठीक है, 100 mcqs को आपको 50 mcqs में convert करा है, ठीक है, अब यह फॉस्ट आपको 50 mcqs पूछा जाता है, यह आपको research methodology पर पूछा जाता है, remaining 50 mcqs जो है, यह आपको आपके subject से specific पूछा जाता है, अब इसके लिए syllabus है, research methodology है तो अपना journal syllabus है, जो मैं आपको पढ़ाते रहती हूँ, meaning of research, characteristics of research, steps of research, यह होता है, आपके research methodology का syllabus, और आपके जो official website पर जो syllabus है, वो वाली link में आपके साथ नीचे description box में share कर रहा है, जिससे कि आप directly इस link पर जाकर आपके syllabus को follow कर सको, अब जैसे कि आपको बता है, 100 mcqs पूछ जाता है, जिसको 50-50 में divide कर रहा है, यह अगर आप 50 mcqs पूछ में mark कर रहा होगे, तो आप easily correct mark कर रहा होगे, तो easily आप इस examination को qualify कर रहा होगे, क्योंकि आपको 50% जो marks है, यह 50 mcqs आपको एक्जाम में correct mark कर रहा है, तो मैं आपको बता दू, research methodology पर, आपको complete course प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, वीडियो lectures, notes, mock test, 1500 plus revision mcqs PDF, तो इस तरीके से आपको सारा content नेकी जगह पर provide कर रहे है, याद रखे का आपको दोनों language में, हम आपको content प्रोवाइड करते है, research methodology का, Hindi as well as English, और यह हमारे content से हम guarantee देते हैं, कि 100% questions examination में हमारे इसी आपको content से पोज़े जाएंगे, तो यह आपर 100% guarantee के साथ हम आपको content प्रोवाइड कर रहे है, तो आपको आपको time waste नहीं करना है, जल से जल कोर्स को purchase करना है, purchase करने के लिए screen पर यह जो number आपको नजर आ रहा है, इस number पर आपको WhatsApp कि तरू हमें contact करना है, और आप हमारे app कि तरू भी study material को access कर सकते है, जो कि है global online app, जिसकी मेंने link comment section or description box में भी share कर रहे है, so that's it and let's begin with the video, so एक बारी MCQs start करने से पहले मैं आपको अच्छी तरीकी से हमारे content जो हम आपको provide करते हैं, जो study material हम आपको provide करते हैं, उसके बारे में एक बार मैं आपको fatak से बता दू कि हमारे इस course में हम आपको video lectures, mock tests, notes provide करते हैं, और 1500 plus MCQs revision PDF, यह सारा content आप देख रहे हो screen पर, यह आपको एक ही जगा मिलेगा, कई students क्या करते हैं, internet से study material refer करते हैं, so internet पे जो language use करी जाती है, बहुत difficult language use करी जाती है, जिससे कि आपको समझ नहीं याता है, क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से content है, आपको किस तरीके से read करना है, कितना content आपको फॉलो करना है, क्योंकि हम हमारे course में आपको बताते हैं, आपको कितना study material यूज करना है, बहुत ज़्यादा भी ने आपको पढ़ना है, बहुत कम भी ने, जितना sufficient है आपके study के लिए, उतना आपको बढ़ना है, so हमारे course में आपको गाइड करते रहते हैं, कि किस शुप्र सरे और दर आपको को परचेस करने के लिए पर इसक्रीश करने के लिए पर वाट्सप करना है याद रखेगा नॉर्मल क्यों नंबर पर नहीं लगेगा और आप अमारे अप के तुरु इटियु स्टी अपर सकते हैं आपको एक्सेस काने के लेंक मैं आपके साथ description box में provide कर रखिए. So that's it and let's begin with the MCQs. जैसे कि MCQs स्टार्ट करने ते पहले मैं आपको जल्दी से एक बारी बता दू. यह आपका revised schedule है यहनी आपका schedule है APS यहनी आवदेश परताप सिंग उनिवर्सिटी का जब एको PSG entrance examination है उसका schedule है चेंज कर दिया है और यह जापकी notification आई थी उसका यहाँ पर मैंने screenshot लेकर रख लिया है तो आप भी इस notification का screenshot लेकर रख सकते हो notification जो आपका आया है recently उसके link मैं आपके साथ नीचे description box में भी share कर रखी तो यहाँ पर आपको देखना है जिसे applications पगरा की date उन्हें open कर रखी थी लेकिन आप इन्होंने close कर दिया है और आपकी जो hard copy है आपकी जो hard copy होगी receive की आपको इस address पर जैसे कि आप देख रहे हो इसी university की address पर आपको submit करना है जो कि है इसकी date उन्हें प्रवाइड कर रखी 25th of July 2022 ठीक है next जैसे कि आप screen पर देख सकते आपका जो doctoral entrance test है APS University का यह आपका 26th of August 2022 को कंड़क करवाय जा रहा है यहां पर इन्होंने ने टाइम भी आपके साथ शेयर कर रहा है विच इस 11 am to 1 pm ठीक है यानी सुबह 11 बज़े से तो पर एक बज़े की बीच में आपका examination कंड़क करवाय जागा तो यह notice रही है let's begin with the video which of the following statements is or are correct hypothesis is a proposition which can be put to test to determine its validity or point 2 null hypothesis should always be disproved if the hypothesis is disproved निमलिकित में से कौन सा और कौन से स्थन सही है फर्स्ट पॉइंट परिकलपना एक प्रस्ता है जिसे इसकी वैता निर्दित करने के लिए परिक्षन के लिए रखा जा सकता है और point 2 यदि परिकलपना असुकृत होता है तो शुन्य परिकलपना को हमेशा असुकृत किया जाना चाहिए, तो इस question में हमें यह find out करना है, कि दिये गए जो दो points हमें दिये गए है, उन में से कौन से point सही है, या फिर दोनों भी point सही है, मतलब इस question में हमें यह पता लगाना है, कि दिये गए दोनों point में से कौन से point सही होगा, कौन से स्थन सही होगा, हमें यह पता कि वेने और उन डोनों पॉइंट को हम डीटैल में देखेंगे. First point is hypothesis is a proposition. So yes, hypothesis is a proposition होता है. एक attentive statement होता है, हम पहले से इसके बारे में guess करते हैं. Proposition मतलब हम कुछ guess करते हैं. Hypothesis जिसे हम परिकलपना कहते हैं. परिकल्पना एक प्रस्ता होता है, मतलब उसके बारे में हम पहले से ही बविश्यवानी कर लेते कि ऐसा करने से सह हो सकता है. So, आगे हम statement को complete करते, which can be put to test to determine its validity. Yes, हम इसी लिए hypothesis को put करते हैं, ताकि हम इसको test कर सके, जब इसकी validity check कर सके, So, hypothesis जोती है, उसको हम सही नहीं मानते हैं, अपनी research में, एक tentative statement मानते हैं, और एक प्रस्ताओं मानते हैं, और उसको हम एक भविश्य वाने कहते हैं, हम कुछ चीजों को लेकर भविश्य वाने करते हैं अपने knowledge की बैसिज पर, अपने जयन की बैसिज पर और उसके हम अपनी research यहां पर अतना है इसको आतार में है कहते है तो परनाते ह्ट म्याये हूं भी स्कुछी के परना है है और उसे अपने रिसरोच अपने टेस्ट करते हैं उसके वालिटी बताते के वह एक्जेट कर रहा है फिर नहीं कि वह सही है कि हमें इसे रखना चाहिए और फिर रिजेक करना चाहिए यह पर आपको जो first point given है, इस सही है, उसी तरह किसे हम point 2 देखते हैं, so null hypothesis should always be disproved if the hypothesis is disproved, मतलब आप क्या करते हो, जब भी आपके hypothesis disproved हो जाती मतलब आपकी अधी, परिकल्पन अस्विक्रित हो जाती है, तब कि जो शुन्ने परिकल्पन होती है, उसे भी आप disprove करने की कॉशिश करते हैं, उसे प्रूफ नहीं मानन के चलते हैं, क्योंकि नल hypothesis क्या बताते है, कि वेरियाबल के बीच में कोई relation ही नहीं है, जो यह बताती है कि और शिक छिष का क्यों चुझ को औरियाबल को को不錯 करने की कोशिश करते हैं, नहीं बताते हैं, कोई variables के बीच में कोई भी relation नहीं है तो याद रखिएगा हमेशा researcher जब भी अपनी hypothesis को test करते है research में so researcher यह कोशिश करते हैं कि वो अपनी null hypothesis को reject करें और वा alternative hypothesis को automatically उस case में exit कर लेते हैं so null hypothesis जब भी reject हो जाती है research अपने research में जब भी हमेशा अपनी null hypothesis को always disprove करने की कोशिश करते हैं और automatically उस case में alternative hypothesis true हो जाती है alternative hypothesis क्यों होती है कि यह अपकी null hypothesis का opposite होती हो पताती कि variables की बीच में कुछ ना कुछ relation है लेकिन null hypothesis कहती है कुछ relation नहीं है तो याद रखिए यह आपको point second given है जब को point two given है यह आपका सही है research जो आपके शोद करता जो है अपकी जो छुणने परी कलपना इसको हमेशा अस्विकार करने की कोशिश करते हैं तो यह पर आपका first or second point दोनों भी सही है इसलिए इस question का right answer हो जाएगा option C both first and second correct first and second statement दोनों भी सही है next diagnostic research studies नैदानिक अनुसंधान अध्यान इस कुछ में यह पता लगा नहीं कि नैदानिक अनुसंधान अध्धन क्या होती है मतलब आपके जो डाइगनोस्टिक research है उसकी studies क्या होती है diagnostic research में research है किस चीज़ के बारे में study करते हैं सो याद रखिए आपके जो diagnostic research होती है जादा करके science field में use करे जाती है डॉक्टर्स जोग जादा यूज करते है diagnostic research डाइगनोस्टिक के मतलब होता है कि किसी चीज़ के बारे में खोजना किसी चीज़ को डाइगनोस्ट करना उसके बारे में और जाना क्यों वह चीज़ है इसकी प्रॉब्लम क्या है वह किस वज़े से वह चीज हैपन और इसकी factors क्या कौन से चीज़े responsible है का solution किस तरीके से निकाल सकते हैं सो इस question में basically हमें diagnostic research की definition पूछ रहा है याद रखिएगा जब भी diagnostic research आती है तो आपको याद रखना है answer ऐसा mark करना है जिसमें किसी प्रॉब्लम का हम cause find out करते हो उसकी root find out करते किस वज़े से वह चीज हैपन हो रही solution to the problem सो जिसमान लीजे इस definition को में example के चुरू समझते हैं जिसमान लीजे कोई person है उस person को heart disease है सो आपके इस तरीके से प्रॉब्लम को आप identify को रहे होगे उसकी root causes किस वज़े से इसको heart disease हुई है सो जिसमान लीजे उस person को heart disease है तो आप बताओंगी कि उनके chest में pain हो रहा है ज्यादा oil intake है proper diet नहीं है sleep cycle proper नहीं है सो इस वज़े से आपकी जो problem है यह heart disease problem अकर होती है सो याद रखिएगा जिससे यहापर मैंने disease का example लिया heart disease है उसका मैंने आपको cause बताया अब factors responsible किस तरीके से कौन-कौन से factors हो सकते है sleep cycle नहीं proper ले रहे होंगा वो person और diet प्रॉपर नहीं होंगा तो यह सारे factors हो सकते है और आप इसका solution किस तरीके से find out करोगे किस तरीके से हम इसका solution find out करें है कि हमको proper diet देंगे आपकी जो body है उस person की body regularly 30 से 60 minute तक move होने चाहिए exercise करना चाहिए proper intake लेना चाहिए diet का तो इस तरीके से हम उस problem को solve करेंगे researchers जो होते है diagnostic research में किसी भी disease से related basically diagnostic research में problem जोती हो इस disease से related होती और है तो उस disease का cause find out करते है root find out करते है किस वज़े से इसका cause है cause किस चीज से cause करी है problem फिर factors कौन से factors responsible है फिर उसका solution किस तरीके से find out करना मतले है समस्या है उसका मूल कारण और उस समसिया के लिए जिम्मेदार कॉन से फैक्टर है उसके बारे में जाने इंकम ऑचिस तरीके से निकलना हो समस्या का मतलब उस Verify and Synthesize Evidence from the Past to Establish Fact to Depend or Refute a Hypothesis. मतलब यह बता रहा है कि आप क्या कर रहे हो? कुछ Information कलेक करें, इसको Synthesize कर रहे हो इस Evidence को जो पास्ट में है, जो पास्ट में कर रहे हैं, और इसका आप प्रेजेंट में देख रहे हो कि यूज रहे हैं, यहाद रखिए यहाँ पर आपको जो Option B दिया गया है, यह पुराने रिसोर्च से हैं, दिन उसी तरीके से Option C are concerned with describing the characteristics of a particular individual or a group of a character. तो यहाँ पर क्या कर रहे हो? किसी क्या, कोई group है, उसका individual, उसका character बता रहे हो, यहाँ पर आप बेसिकली उसको describe कर रहे हो, मतलब इसको आप detail में बता रहे हो, उन विशिश्चताओं को बता रहे हो, आप detail में उसको explain करो, describe कर रहे हो basically, यह आपके descriptive research related है, यह पर आपको एक ही word याद रखना है, आपको key points से याद रखना है, describing आ रहा है, मतलब यह descriptive research related option है, यह आपको option C भी incorrect हो जाएगा, मतलब आपके extraneous variable है, इनका meaning क्या होता है, यह होते क्या है, उनकी definition basically हमें पता लगाना है इस question में, याद रखिए, इस question को हम solve करेंगे, एक example के थरू, हम एक example लेते हैं, उस example को लेने से पहले आपको पता होना चाहिए, है कि हम variables की जो study करते हैं सिर्फ और मुज़े experimental research में करते हैं, so experimental research में हम यह देखते हैं, कि independent variable का क्या effect हो रहा है dependent variable पर हम यह देखते मतलब, independent variable और dependent variable की दिपेंदेंट डिपेंडेंट लेकिके भीच में cause and effect relationship को हम find out करते ही, और उसको study करते बताते हैं कि दोनों भी वेरियेबल की बीच में कैसा cause and effect relationship है मान लेजे for example यहाँ पर मुझे study करना है कि मैं अगर water जादा दे रही हूँ किसी plant को तो इस plant की growth कैसी होगी क्या मैं जादा water दूँगी तो plant की growth जादा हो रही है या पिर मैं कम water दूँगी तो plant की growth पर कैसा आसर होगा उसका कैसा effect बताएगा water सो basically water यहाँ पर मैं water की quantity कम जादा कर रही हूँ तो यहाँ पर यह independent variable हो जाएगा और plant की जो growth मैं इसको observe कर रही तो यह मेरा dependent variable हो जाएगा अब इस study में क्या होता है कुछ extra variables आजाते हैं कुछ extra variables जिसे हम कहते हैं extraneous variables so extra variables ऐसे variables होते हैं जो experimental research में study का part तो नहीं होते हैं तो यह फिर भी क्या करते हैं आपके dependent variable को affect करते हैं किस तरीके से किस तरीके से मान लीजिए for example इस study में आपके जो extra variables होंगे जो आपके extraneous variable होंगे वह हो जाएगे आपके wind, temperature, sunlight यह सारे आपके extraneous variable हो जाएगे तो यह extraneous variable आपके dependent variable को affect कर सकते हैं so कभी का बार क्या होता है आप देखना चाहरे हो कि आपकी जो water है कि उसकी वज़े से ही plant की growth हो रही है या फिर उसमें कुछ wind, temperature और sunlight का भी कुछ role है या फिर नहीं है so इस case में आपके wind temperature और sunlight जाएगे यह extra variables होंगे जिसे हम कहते है extraneous variable यह study का हमारे part नहीं होते नहीं हमारे study का purpose होते है लेकिन फिर भी यह हमारे dependent variable मतलब जो plant growth है उसको affect करते है so याद रखेगा extraneous variable वो variable होते है जो experimental research में हमारे study का part नहीं होते नहीं purpose होते है लेकिन यह फिर भी जो dependent variable है इसको affect करते है इसलिए इस question का आपका right answer हो जाएगा option A चर जो अध्यान के उदेश से सम्वेंदित नहीं है लेकिन आख्षी चर को प्रभावित कर सकते है मतलब यह हमारे जो अध्यान है उसका उदेश नहीं होते हमारे study उसका purpose नहीं होते लेकिन यह हमारे dependent variable है उनको प्रभावित करते है उनको affect करते है अब आपको option A correct हो जाए option b variable that depends upon or its consequences of the other variables मतलब ऐसा variables जो किसी variable पर depend है मतलब आपका जो dependent variable depends आ रहा है मतलब यह dependent variables यह option related है जो किसी दूसरे variable पर depend होता है so यहाँ पर आपको option b incorrect हो जाएगा because it is related to your dependent variable उसे तरी के option c variable that is antecedent to the dependent variable so यहाँ रखिएंगा antecedent का मतलब है जो पहले आ रहा है prior जिसका मतलब होता है आपका prior जो पहले आता है so dependent variable के पहले जो variable आता है वो होता है आपका independent variable मतलब आपका option c है यह independent variable से related है ना कि आपके extraneous variable से जो आपका option C है ये भी आपका wrong option हो जाएगा और इस question का आपका right answer हो जाएगा option A next arrange the following steps followed in framing research design for empirical study in correct order अनुभवजन्य अंधन्य के लिए अनुसंदान design तयार करने में अपनाए गए निमलिखी चरनों को सही क्रम में व्यस्थित करो इस question में हमें find out करना है कि अगर आप empirical study perform कर रहे हो तो उस case में आप research design frame करते हो तो research design frame करने के लिए आप कौन-कौन से steps follow करोगे उन्हें हमें correct order में arrange करना है तो यहाँ पर empirical study, empirical study क्या होती है जो आप आपके observations की बैसे इस पर जिसने आप experiments perform करते हैं तो उसे हम कहते है empirical study अब empirical study के लिए आप research design तयार कर रहे हो research design मतलब कि अनुसंदान design तयार कर रहे हो research design क्या होती है जिसमें आप सारी planning करते हो कि मैं इस तरीके से data collect करने वाली हूँ मैं यह sampling technique method यूज़ करूँगे इस इस method से मैं data collect करूँगे उसके बाद मैं इसको किस तरीके से analyze करूँगे फिर मैं कहा की लोगों को लोगे किस population पर मैं research करूँगे यह सारे चीज़ आप decide कर लें तो basically यहाँ पर planning करते हैं कि आप किस तरीके से research को perform करने वाले तो study को perform करन हो तो दिये गए जो हमें options से दिये गए points से उनको हमको एक correct order में arrange करना है पहले हम क्या increase मतलब पहले हम क्या decide करते हैं फिर उसके बाद किस तरीके से pre research study को हम perform करेंगे हम बता करना है सियाद रखे जब भी आप empirical study perform करते हैं जब भी आप real experiments perform करते observe करते चीज़ों को सबसे प पूरी पॉपिलेशन इस पर आप study करने वाले उनको आइटिफाय करते हो उनको पहचान कर लेते हो तो पहचान कर लेते हो इसके बाद sampling technique आप डिसाइड कर लेते हो आपका second point आप पॉपिलेशन में से जिन जिन मेंबर को सिलेक कर रहे हो आप यह बताते कि मैं उनको किस पॉपिलेशन में से यूनिवर्स में से मेंबर्स को रैंडमली सिलेक करने वाले हो या फिर यूनिवर्स में से या फिर पॉपिलेशन में से जो मेरे samples चुनूँगा मैं मैं अपने convenience, judgment और purpose के according चुनने वाले हो इस तरीके से आप sampling technique decide कर लेते हो अब अपने sampling technique decide करका आपके members को आपने चुन लिया, then आप इंचे क्या करोगे, data collect करोगे, मतलब data collect करने के लिए तूल यूज करोगे, यहाँ पर जो आपका fourth point है, यह आपका third हो जाएगा, मतलब data collection tool, data sangrahan, upkaran, यह आपका third point हो जाएगा, मतलब इन लोके से आप जिस तरीके से data collect करने वाले हो इसका tool use करोगे, कि आप questionnaires के थूँ, data collect करने वाले हो यह decide कर लोगे, यह फिर आप interview के थूँ, यह फिर आप observations के थूँ, population में से आपकी जो samples है, उन में से data collect करोगे, आप tool decide कर ले तो basically, यहाँ पर आपने fourth point हो जाएगा, फिर उसके बाद आपका directly six point आज जाएगा, मतलब जो भी data मिलेगा, अपने data tool से लेक कर लिए, उसरे data आपने data collect करोगे, data tool से लेक करने के बाद, आप data collect करोगे, और आपके पास जो भी data आगया, आप उसको tabulation mode में fix कर दोगे, मतलब आपके पास एक table होता है, उस table में आप सारी information आप फिल कर दोगे, so यहाँ पर आपका six point है, जाएगा, मतलब data संग्रहन और सारनी करन वेद, so यहाँ गया आपका fourth point, then उसके बाद आपका last point बजगया, fourth, फिर उसके बाद जो last point बजगया, आपका वो जाएगा, fourth point के बाद third, third आपका आपका data analysis and interpretation, मतलब यह fifth point आपका, जो third point यहाँ पर given ही आपका fifth आपका, आपने tabulation में सारे data को fill कर लिया, दिन उसके बाद उसको आप data को analyze करोगे, आप observe करोगे, किस तरीके से हमें data मिला है, and then उसके basis पर आप कुछ interpretation निकालोगे, मतलब कुछ conclusion निकालोगे, और अपने जो भी conclusions निकाला, फिर उसको आप एक report में लिखते हो, so यहाँ पर जो reporting है, this point आप ब empirical study है, उसके लिए अगर आप research design frame करते हैं, मतलब अपके research design तयार करते हैं, तो यह सारे step आप perform करोगे, so यह order हमें option C में given है, so इसलिए इस question का आपका right answer हो जाएगा, option C, next, data set has a skewed distribution, एक data set में एक vision वितरन होता है, इस question में हमें यह find out करना है, यह पता लगाना है, कि आपके form में distribute कर दिया, कुछ इस तरीके से आपने distribute कर दिया, so आपका जो data यह skewed है, skewed का मतलब होता है, जुका हुआ, आपका data कुछ एक तरफ जुका होगा, कुछ एक तरफ इस तरफ जादा जुका होगा, so जब भी आपका जो data है, वो जुका होता है, तो उस case में आपके mean, median and mode, इनके बीच में क्या relation होता है मतलब आपकी जो माद्य होती है माद्य का और बहूलक तीनों के बीच में कैसा relation होता है हमें यह find out करना है कि तीनों भी same जगे पर exist करेंगे same होगे यह तीनों की value या फिर इन तीनों की value different होंगे यह हमें यह पता लगा ना इस question में, तो याद रखिए, इसके लिए आपको ये diagram याद होना बहुत important है, आपको बस इस diagram को याद रखना है, बहुत important diagram है, मैं आपको बता दू, इस topic से आपको exam में one or two questions compulsory पूचे ही जाते हैं, इसलिए आप इस diagram को अथी तरीके से याद करके चले जाएगी, जिससे कि आ आपर आप देख रहे हो, स्क्यू के आपके दो टाइप होता है, पॉजिटिव स्क्यू, इस होता है नेगेटिव स्क्यू, पॉजिटिव स्क्यू में आपका जो डेटा है, ये राइट साइड पर सारा जुका होता है, और नेगेटिव स्क्यू में आपका जादा तर डेट में लेटा उनिया LEFT साइड में प्रेजन उता है इसलिएम इसको कहते है नेगेटिव स्क्यू और पॉजिटिव स्क्यू यह न Tabii कि is स्क्यूंटइव पॉजिटिव स्क्यू है आप उनिया जंतव स्क्यून करता है ऊट 전에 होते हैं के positive skew में सब से ज़्यादा जो value होगी अपकी mode के होगी फिर उससे कम median and उससे कम आपका mean होगा उसे तरीके से negative skew में सब से ज़्यादा ukking mean की value होजाएगी फिर उससे कि possa median शुराक मोट कुछ इस तरीके से आपके values होगे आप यहां पर देख रहे हूग positive or negative scheme जिसमें आपका जो data है वो जुका हुआ है उस case में mean, median and mode मतलब कि माद्या, माद्या का और बहुलक के बीच में तीनों भी जो हैं उनकी value same नहीं होंगी कम जादा होगी तो इसलिए अगर आपका जो data है वो skewed distribution है मतलब आपको जो data है वो जुका हुआ है तब उस case में आपके mean, median and mode वो तीनों भी same नहीं होंगे different होंगे एक दूसरे से तो इसलिए इस question का आपका right answer हो जाएगा option A जैसे हम यहाँ पर बीच में जो figure है middle में जो figure है उससे देख लेते हैं अगर आपका data skewed नहीं है मतलब आपका data जुका हुआ नहीं है आपका data symmetrical distribution है तो इस case में आपके mean, median and mode इन तीनों की value same होती है तीनों इक दूसरे से equal होते है याद रखना आपका जब भी data set skewed distribution होंगा मतलब जुका हुआ होगा तो इस case में आपके mean, median and mode इन तीनों की value same नहीं होती है एक दूसरे से different होंगे तो इस question का आपका right answer हो जाएगा option A when mean, median and mode if exist are not same जब माध्य माध्य क्या और बहुलक यदि मोजूद हो तो सामान नहीं है तो इस question में आपका option A right हो जाएगा next data regarding number of children born to couples who are selected as samples using probability sampling has been collected which statistical tools will you use to find out first the average number of children couples have and second the number of children maximum number of couples selected for the study have नमोना के रूप में चुने गए जोडो से पैदा हुए बच्चों की संख्या की बारे में data उप्योग करके संभाइवता नमोना करन एकत्र किया गया है point one जोडों के बच्चों के और सत्संख्या and point two अध्यान के लिए चुने गए जोडों की अधिक्तम संख्या के बच्चों की संख्या का पता लगाने के लिए आप किस संख्या के उपकरण का उप्योग करेगे इस question में हमें कुछ case given है और इस case में हमें sampling select किये research अन्या और sampling select करने के बद उन्होंने उस data का statistical tools के थूँ उनका study करे है so statistical tool हम कौन सा statistical tool use करेंगे हमें ये पता लगाना है मतलब और detail में हम देखते हैं इस question को जैसे यहाँ पर कुछ couples थे उनको इस चिल्रिन बॉण हुए हैं मतलब एक जोड़े थे उनको बच्चे पैदा हुए so यहाँ पर जो चिल्रिन बॉण हुए उनको रिसर्च की गई so यहाँ पर जो samples select करे गए मतलब जो children born हुए हैं उनको as a sample select करे गए research अनको samples के तोर पर बच्चों को so यहाँ पर जो sample select करा है यह कौन से method से research ने select करा है probability sampling probability मतलब randomly researcher नहीं आप अपनी convenience judgment और purpose को आगे रख कर नहीं करा है बलके randomly select करा है so इस case में researcher ने इस तरीके से children born जो है उनके select कर लिया जो कि उनके sample बन गए अब researcher को एक statistical tool के थूँ इन पर study जो करनी है statistical tool के थूँ आप so researcher को क्या देखना है यह देखना है कि एवरेज number of children कितने है couples को couples के average children कितने है and second the number of children maximum number of couples मतल़्ाँ कितने couples को maximum number of children है यहाँ में देखना है so याथ रखे first point में में किया बता रहा है the average number of children couples have couples को average number कितने number of children है हर couple को तो यहां पर average हम देख रहे हैं सो obviously हम कौन से टूल का यूज करेंगे कौन से statistical टूल का यूज करेंगे average मतलब हम यहां पर क्या देख रहे हैं जोड़े कि जो बच्चे हैं उनकी औसत संख्या क्या है सो ओसत संख्या के लिए ओसत संख्या देख रहे हैं सिर्फ आपर हम ओसत इस टूल का यूज करेंगे मतलब यहां पर यह देख रहे है researcher कि ज़्याद तर जो couple से उनको average कितने बच्चे हैं तो आप जिससे यह कह सकते है researcher जो जादा है जो couple से उनको average दो-दो children है उनको दो-दो बच्चे है average तो इसलिए यहां पर average यूज कर रहे है researcher average यानि mean का यूज करेंगे average का mean भी कहते है अब हम second point के तरफ चलते है second point में बता रहा है कि the number of children maximum number of couple कितने maximum children है maximum couples को यह हम को बताना है so जैसे for example हम यह देखेंगे कि maximum कितने बच्चे है maximum number maximum यानि सबसे ज़्यादा तो याद रखेंगा maximum जब भी word आता है उसके लिए हम mode यूज करते है mode क्या होता है mode यह बताता है आपके पास जो भी data होता है उस data में एक ऐसा number जो सबसे maximum बार सबसे ज़्यादा बार repeat होता है वह number उसे हम calculate करने के लिए हम mode का करते है mode का मतला भी होता है ऐसा number जो आपके डेटे में सबसे ज़्यादा बार repeat हो उसे हम क्यते है mode यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में research को average number of children देखने था यहाँ पर average number of children देखने है इसलिए हम average यानि mean का यूज करेंगे और mode मतलब जो सबसे जादा बार quantity आ रहे है मतलब research को यही देखने maximum number of children कितने है maximum couples को तो यहाँ पर यहाँ पर researcher जो है mode का यूज करेंगे तो authors और mode इन दोनो statistical tool का यूज करेंगे research study को perform करने के लिए सो यहाँ पर जो आपको option ने हैं यह सही हो जाएगा so median हम देख लेते हैं median क्या होता है average and median given है में option to median क्या होता है middle value so हमें middle value नहीं पता करना है study में सो यहाँ पर आपको option भी incorrect हो जाएगा उसी तरी के option सी arithmetic mean और average so याद रखिए arithmetic mean mean ही होता है आपका और average यह भी mean होता है so औसा तो और औसा यह तो नहीं होगा option यह पर आपको option C incorrect हो जाएगा उसी तरीके से option D median and mode मतलब माध्य का और विदा so median जो आपकी median value है mode ऐसी value जो सबसे जाए बर repeat हो रहे है so यह आपको option D भी incorrect हो जाएगा so इस question का आपका right answer हो जाएगा option A इस study को perform करने के लिए research average and mode statistical tool का use करेंगे next complete enumeration of all items in the population is known as जन संख्या में सभी मदों की संपुर्ण गणना को कहा जाता है इस question में हमें यह find out करना है कि आपके पास एक population है एक population में से आप पूरी population में से कुछ information collect करें एक population है इसी पूरी population से आप information collect करें population में जितने भी पूरे members है जितने पूरे अपके पास items है उन सब से आप complete information ले रहे हो तो उससे हम क्या करतें याद रखेंगा जब भी आप पूरी population में से मतलब आपकी पूरी जन संक्या है जन संक्या है कि सभी members में से सभी उनके elements जोते है आपकी जन संक्या कि उन सभी से आप information collect कर रहे हो तो उससे हम कहते हैं census inquiry जनगना जाज आज आपकी जनगना जोती है आपकी जो census जोते हैं इनसे आप inquiry सबस्क्राइब सबस्सार पोपिलेशन करते हैं उस ऐसाम on the ग्रत और में में हैं दर्फाल सालबर कर्वा जाती है कि उस प्रतिक्वलाँ ऑप्पिलेशं कि नीनल डीडरेट है कि नेल भी पढ़े लिके इच्थेड़ और population जो रह रही है उनकी जो status किया है उनका social status किसा है वो क्या उनकी income कितनी है average income कितनी है लोगों की यह बता सकते है census inquiry के थुरू और जन्गनल जाज के थुरू यही study की जाती है याज रखेगा अगर आप population में से हर एक पूरी population में जितने भी आपके मदे मदों से आप पूरी information कलेक करें मतलब population के हर एक items से आप information कलेक करें तो उससे हम कहते है census inquiry तो यह पर आपका option C correct हो जाएगा अब जो remaining options है उन्हें भी हमें एक बारी देख लेते हैं आप पूरी population तो किसमें चैब कर रहे हैं पूरी population से अगर आप information कलेकर तो उसे हम study population नहीं करेंगे अध्यान आबादी नहीं करेंगे इस question का option है इनकरेक्ट हो जाएगा इस तरीके से option B universe यूनिवर्स मतलब की ब्रह्म हांड मतलब यूनिवर्स क्या होता है इसे यू पॉपेलेशन को ही यूनिवर्स करते है अगर आप पुरी पॉपेलेशन से स्टडी कर रहे तो उसे हम पॉपेलेशन नहीं करते हैं वहलते हैं सेंसेस कहते हैं तो यह आपका ऑप्शन भी इनकरे हो जाएगा और इस question का आपका right option हो जाएगा option C census inquiry जन गन्ना जाच and thank you for watching this video good luck with your preparation and see you tomorrow with another video